नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Gupta dot com kitchen में। और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक ऐसे स्नैक्स की रेसिपी जो खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी, खस्ता, चटपटा बन करके तैयार होता है। और इस नाश्ते को आप एक बार बना करके कई महीनों तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। बनाना एकदम आसान है और खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं इसको बनाना। और दोस्तों, उससे पहले आपसे मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर मेरी रेसिपी आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा। तो स्नैक्स बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक मिक्सी का जार ले लिया है। इसमें मैंने आधा कटोरी के जितना मूंगफली के दाने लिए हैं, रोस्टेड मूंगफली के दाने हैं बिना छिलके वाली। इसको हम डाल देते हैं मिक्सी के जार में। और इसी के साथ यहाँ पर हम डालेंगे रोस्टेड चने की दाल। ये आधा कटोरी से थोड़ा सा कम होगा और इसको हम हल्का सा दरदरा पीस करके तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए, कुछ इस तरह का हल्का सा दरदरा मैंने इसका पीस के पाउडर बना लिया है। तो इसको हल्का सा दरदरा ही पीसना है, एकदम फाइन पाउडर इसका नहीं बनाना है। तो अभी इसको हम एक बर्तन में निकाल लेते हैं और इसी में हम डालेंगे एक कटोरी भर के चावल का आटा और आधा कटोरी इसमें हम मैदा डाल देंगे। तो मैदा डालने से इसमें बहुत अच्छी बाइंडिंग आ जाती है। तो मैदे की जगह पर आप चाहें तो गेहूं का आटा भी ले सकते हैं। और दो चम्मच भर के मैंने बारीक वाली सूजी डाल दी है। इसी के साथ इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने आधा चम्मच जीरा डाल दिया है और थोड़ा सा मैंने अजवाइन डाला है। आधा चम्मच ब्राउन तिल डाल दिया है। तो ब्राउन तिल की जगह पर आप सफ़ेद तिल भी ले सकते हैं। थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्ची डालेंगे। दो चुटकी हल्दी का पाउडर डाल देते हैं और आधा चम्मच से थोड़ा सा कम यहाँ पर हम डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्ची का पाउडर। इससे हमारे स्नैक्स में बहुत अच्छा सा एक कलर आ जाएगा और तीखेपन के लिए तो हमने यहाँ पर कुटी हुई लाल मिर्ची डाला ही हुआ है। आधा चम्मच नमक डाल देंगे या फिर स्वाद के अनुसार डाल लीजिएगा। अब इन सभी को आटे में खूब अच्छे से मिला लेते हैं ताकि हमने जितने भी मसाले डाले हुए हैं आटे में खूब अच्छे से मिल जाए। तो देखिए दोस्तों, सारे मसाले आटे में बहुत अच्छे से मिल चुका है। तब इसमें हम बारीक काट के थोड़ा सा कड़ी पत्ता डाल देंगे और मोयन के लिए इसमें हम डालेंगे दो चम्मच तेल। तो तेल डालने से ये जो हमारा नाश्ता है बहुत ही ज़्यादा खस्ता और क्रिस्पी बन करके तैयार होगा।
तो मोयन को हम इस तरह से हाथों से रगड़ते हुए खूब अच्छे से आटे में मिला लेंगे। तो मोयन आप जितने अच्छे से आटे में मिलाएँगे, उतना ही आपका खस्ता स्नैक्स बन कर के तैयार होगा। तो इसको बहुत अच्छे से इस तरह से हाथों को रफ करते हुए मिला लीजिएगा। तो ये देखिए, ये हमारा भुरभुरा सा आटा बन कर के तैयार हो चुका है। इसको जोड़ने पर अच्छे से जुड़ जा रहा है और इसको तोड़ने पर ये अच्छे से बिखर जा रहा है। तब इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल के इसका एक मीडियम सॉफ्ट आटा लगा करके तैयार कर लेंगे। तो आटा हमें बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं लगाना है और बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं लगाना है। मीडियम आटा हमें लगा करके तैयार कर लेना है। अभी इसको सेट होने के लिए 10 मिनट के लिए रख देते हैं। तो जैसे ही 10 मिनट हो जाएगा, उसके बाद में इसके हम पेड़े बना लेंगे। तो पेड़े हम मीडियम साइज़ के बनाएँगे और इसको हाथों से इस तरह से दबा के थोड़ा सा चपटा कर लेंगे। अब सारे आटे का इसी तरीके से पेड़ा बना करके हम तैयार कर लेंगे। तो देखिए दोस्तों, सारे ही आटे का मैंने पेड़ा बना करके तैयार कर लिया है और यहाँ पर मैंने एक प्लास्टिक शीट ले लिया है। इसके ऊपर थोड़ा सा तेल लगा के इसको हम चिकना कर लेंगे। और एक लोई को मैंने ले लिया है इस प्लास्टिक के ऊपर और बाकी का जो लोई है उसको हम एक गीले कपड़े से ढक करके रख देंगे ताकि वो सूखे नहीं, क्योंकि चावल का आटा है तो ये बहुत जल्दी सूखने लगता है। अब इसके ऊपर से भी मैंने प्लास्टिक शीट को रख दिया है और इसको हाथों से इस तरह से फैला दिया है। तो आप चाहें तो हाथ से भी इसको अच्छे से फैला सकते हैं या फिर इस तरह से प्लेट लेकर भी इसके बैक साइड से इसको इस तरह से फैलाएँगे तो ये बिल्कुल अच्छे से फैल जाएगा, एकदम एक पूरी के जैसा बन जाएगा। तो अब हम क्या करेंगे कि एक गिलास ले लेंगे और इसमें इस तरह से राउंड में कट लगा लेंगे, क्योंकि इसकी जो किनारी है वो थोड़े से कटे फटे हुए हैं। तो इसको हम इस तरह से निकाल लेंगे और इसका वापस हम नाश्ता बना करके तैयार कर लेंगे। तो इस तरह से एक बहुत अच्छा सा शेप हमें मिल जाएगा गिलास से कट कर लेने से। तो आप चाहें तो गिलास या फिर कटोरी या किसी ढक्कन से भी इसको आप काट सकते हैं। तो देखिए, एक नाश्ता हमारा बन करके तैयार हो चुका है। बाकी के सारे नाश्ते को हम इसी तरीके से बना करके रख लेंगे। तो देखिए दोस्तों, कुछ नाश्ते को मैंने इस तरह से बना लिया है। तो चलिए अभी इसको तल लेते हैं। तो तलने के लिए यहाँ पर मैंने मीडियम तेल को गरम कर लिया है। तेल हमें बहुत ज़्यादा गरम नहीं करना है, मीडियम गरम तेल में ही इसको हम डाल देंगे फ्राई होने के लिए। तो आपके कढ़ाई में जितना नाश्ता आ जाए उतने आप डाल लीजिएगा। और इसको थोड़ी देर के लिए ऐसे ही छोड़ देते हैं ताकि एक साइड से अच्छे से सीख जाए। तो थोड़ी देर के बाद में इसको हम पलट देंगे तो इसकी दूसरी साइड, और इसको ऐसे ही मीडियम और लो करके बीच में इसको हम सेक लेंगे नाश्ते को।
और थोड़ी थोड़ी देर बाद में इसको हम पलट लेंगे ताकि अच्छे से पक जाए और ये क्रिस्पी हो जाए। तो देखिए बहुत अच्छे से हमारा नाश्ता जो है सीख गया है, एकदम खस्ता और क्रिस्पी बन करके तैयार हुआ है। तो चलिए अभी इसको हम कढ़ाई से बाहर निकाल लेते हैं और बाकी के सारे नाश्ते को हम इसी तरीके से तल करके तैयार कर लेंगे। तो लीजिए दोस्तों, सारे ही स्नैक्स को मैंने बना करके तैयार कर लिया है और ये देखिए कितना खस्ता और क्रिस्पी बन करके तैयार हुआ है। तो आप इसे एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और रेसिपी पसंद आने पर वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.